Hi friends and welcome to CareerKul. In this video हम लोग ये देख रहे हैं कि अगर आप यूपी के स्टूडेंट हो और आप बीसीए की तरफ आपका इंटरेस्ट जाग रहा होगा और आप सोसाइटी में पूछने निकलोगे कि बीसीए कैसी डिग्री है, तो आपको क्या-क्या बताया जाएगा। और जो आपको बताया जाएगा, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कैसे कैसे लिमिटेड व्यू है। तो सबसे पहले बताया जाएगा आपको, अगर आप बीसीए करना चाह रहे हो कि बीसीए की कोई भी वैल्यू नहीं है, केवल बीटेक सीएस वालों की वैल्यू है, तो ये पूरी तरह से सही नहीं है। एक बीटेक अगर आप किसी प्राइवेट छोटे कॉलेज से कर रहे हो जहां पे आप 10 लाख रुपए दे रहे हो, मैं टॉप कॉलेजेस की बात नहीं कर रहा, लेकिन जहां आप 10-15 लाख रुपए दे रहे हो और फिर आप 4-5 लाख की सैलरी ही ले रहे हो, तो अगर 4-5 लाख की स्टार्टिंग सैलरी एक बीटेक सीएस वाले को मिलती है तो एक बीसीए वाले को भी तीन साढ़े तीन लाख की स्टार्टिंग सैलरी मिल सकती है। और डिफरेंस ये है कि बीटेक जो होगा, बीटेक आपको कॉस्ट करेगा 10-15 लाख और बीसीए आपको कॉस्ट करेगा 3-4 लाख, तो you will be saving something around 6 to 8 lakhs. Second cheese, BCA जो है कॉमर्स वाले भी कर सकते हैं अगर आपके पास मैथ्स हो और या फिर आपके पास ट्वेल्थ में कंप्यूटर्स हो, तो ये IT industry में घुसने का बहुत अच्छा तरीका है। कोई भी आदमी एक डिग्री करके आजकल नहीं रुकता, वो उसके बाद ज़रूर पोस्ट ग्रेजुएशन करता है, चाहे वो एमटेक हो, एमसीए हो या फिर वो एमबीए हो। एक आईआईटी से करा हुआ इंसान भी एमबीए करता है। तो इसीलिए मैं कहूँगा कि बीसीए बहुत अच्छी डिग्री है कॉमर्स वालों के लिए भी, क्योंकि उसे वो डायरेक्ट एंट्री देगा IT industry में। और जब आप एमबीए करते हो तो आपका जो एक्सपीरियंस होता है उसके बेसिस पे आपको जॉब मिलती है, इसलिए वो बहुत अच्छी डिग्री हो जाती है। तो दो चीज़ें आपको बताया जाएगा, बीसीए की कोई वैल्यू नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। अगर आप ठीक-ठाक कॉलेज से कर लोगे तो इसकी वैल्यू है। सेकंड, आपको बताया जाएगा कि नहीं, बीटेक सीएस ही करना चाहिए क्योंकि बीसीए वालों को उत-, उस लेवल की जॉब नहीं मिलती। थोड़े से स्टार्टिंग सैलरीज कम मिल सकती हैं, बट एक स्टार्ट करने के लिए अच्छा है क्योंकि आप काफ़ी पैसे बचाते हो। तीसरी चीज़, बीसीए में वो सब पढ़ाया जाता है ऑलमोस्ट जो बीटेक सीएस में पढ़ाया जाता है, except for some core subjects. But computer application के जितने भी मोटे-मोटे सब्जेक्ट्स हैं, जितनी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं, वेबसाइट डिज़ाइनिंग के जितने कोर्सेज हैं, प्लस जितने भी ऐप डेवलपमेंट है, यहाँ तक आपको कभी-कभी बीसीए में वो भी पढ़ाया जाएगा जो बीटेक सीएस में नहीं पढ़ाया जाएगा। तो आप सोच के चलिए, बीसीए काफ़ी प्रैक्टिकल डिग्री है और बीटेक सीएस काफ़ी थ्योरेटिकल डिग्री है। बट हाँ, बीटेक सीएस एक अच्छे कॉलेज से डेफिनेटली वैल्यू है, बट कॉमर्स वाले तो वो कर नहीं सकते, लेकिन बीसीए कर सकते हैं। लास्ट चीज़, आप बीसीए के बाद अगर एमसीए कर लेते हो तो आप बीटेक सीएस वाले के बराबर हो, you will be treated as equal in all the companies.
लास्ट चीज़ एक और इसके बाद मैं ऐड करना चाहूँगा, वो ये है कि अगर आप बीसीए एमसीए करते हो उसके बाद you are eligible for MTech also. So जब आप जाओगे आप ये वाली बातें भी साथ में लेके चलो, नहीं तो आपका दिमाग ब्लॉक हो जाएगा। अगर आपके दिमाग में आ रहा होगा कि चलो मैं बीसीए कर लूँ, आप फिर भी छोड़ दोगे। तो थोड़ा सा सोच बीसीए को लेके लिमिटेड है हमारी सोसाइटी की करेंटली, बट ये एक अच्छी डिग्री मानी जाएगी। केवल बीटेक ही ऑप्शन नहीं है आईटी इंडस्ट्री में घुसने के लिए, क्योंकि मेन काम हमारा ये है कि हमें तो जॉब चाहिए, मेन काम तो ये है। तो बीसीए करके भी आपको जॉब मिलेगा। और दूसरी चीज़, सब लोग दूसरी डिग्री करते ही हैं, तो जब पैसा बचा होगा तो आप दूसरी डिग्री भी कर सकते हो, वो एमबीए भी हो सकता है, एमसीए भी हो सकता है। So thank you very much. This is CareerKul, the education Gurukul. I am Sagar Anand, your career counsellor.